गैंगरेप और हत्या के विरोध में सड़क पर उतरे युवा। Kosi Kshatriya yuva shakti के बैनर तले युवाओं ने मंगलवार को शहर में आक्रोश मार्च निकालकर Pratapganj गैंगरेप कांड के दोषियों की गिरफ्तारी, स्पीडी ट्रायल चलाकर फांसी की सजा और पीड़ित परिवार को न्याय और मुआवजा देने की मांग को लेकर जमकर नारेबाजी की। आक्रोश मार्च में शामिल युवाओं ने Pratapganj सामूहिक गैंगरेप की घटना में पुलिस की भूमिका पर भी सवाल उठाया। युवाओं ने चेताया कि पीड़िता को जल्द न्याय दिलाने के लिए चरणबद्ध आंदोलन किया जाएगा। इस संबंध में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की प्रदेश अध्यक्ष अंजना सिंह ने जिला प्रशासन से पीड़ित परिवार को सुरक्षा देने, महिला का जल्द मेडिकल कराने और दोषियों को स्पीडी ट्रायल चलवाकर कड़ी से कड़ी सजा दिलाने की मांग की। मार्च में शामिल युवाओं ने इस संबंध में अपनी मांगों का ज्ञापन डी एम को सौंपा। डी एम ने कार्रवाई का आश्वासन दिया है।
Pratapganj में गैंग रेप हुआ बच्चियों के साथ और उसकी मामी के साथ, तो उसमें पुलिस प्रशासन काफ़ी सहयोग न दिखाते हुए बच्चियों को न्याय भी नहीं दिला पाई। एक बच्ची जो जिसकी मृत्यु हो जाती है। तो इन लोगों का जो भी आज प्रदर्शन है, चूँकि मैं human rights international human rights president हूँ, तो ये लोग हाँ आ, मेरी एक सहयोग चाहते थे।
क्या मांग है?
इन लोगों का मांग है कि जो जिसने भी ये इस तरह के वारदात को अंजाम दिया है उसे कम से कम फांसी की सजा हो और फिर बच्चियों को न्याय मिल पाए।
क्या नाम हुआ आपका?
अंजना सिंह।
देश जहाँ नारी को देवी माना जाता है और देवी के साथ ऐसी घटना होती है और जिसमें पुलिस प्रशासन चुप्पी साधी हुई है। एस पी साहब ने बोला था कि सात दिन के अंदर चार्जशीट दायर किया जाएगा और सबको पकड़ा जाएगा और फांसी हो जाएगी, लेकिन सर तीन की गिरफ्तारी हुई है और तीन की नहीं हुई है। और सर ये ऐसी घटना सर हमारे जो मोनू भाई जी ने कहा है कि सर मेडिकल अठारह पहले जो महिला है वो अपने बयान से मुकरती है और दूसरे दिन जाके कोर्ट में बयान देती है कि सर हमारे साथ रेप हुआ। इसमें पूरी तरह से सर पीड़िता के परिवार पर दबाव डाला जा रहा है कि और बयान बदलने का और प्रशासन के साथ मिली भगत करके सब केस को दबाने का प्रयास किया जा रहा है। हमारा मांग है सर कि पीड़िता को उचित न्याय मिले और ये जो गोली लगी है जिसे उसको न्याय मिले और जो सर ये जो एक ये जो है लड़की जो भी हॉस्पिटल में उसका उचित इलाज किया जाए मजिस्ट्रेट की निगरानी में, एस पी डी ट्रायल के तहत सबको फांसी हो, मेरा यही मानना है।
एस पी जी ट्रायल के तहत बलात्कार।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम रमा सिंह, जिला अध्यक्ष राष्ट्रीय राजपूत करनी सेना Supaul.